उपचुनाव का बिगुल बजने के बाद कांग्रेस बीजेपी में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। कांग्रेस ने बीजेपी सरकार पर देश में नशे के कारोबार को बढ़ावा देने का आरोप लगाया है। गुजरात के अडानी पोर्ट पर मिली हज़ारों करोड़ की हेरोइन की जाँच की जानी चाहिए, ये बात कांग्रेस प्रवक्ता अलका लांबा ने शिमला में कही। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की राष्ट्रीय प्रवक्ता अलका लांबा ने शिमला में पत्रकार वार्ता के दौरान कहा कि राजधानी दिल्ली में हिमाचल के दो बड़े चेहरे नड्डा व मंत्री अनुराग बैठे हैं, लेकिन वे रोज़गार के बजाय प्रदेश में चिट्टा व गांजा भेज रहे हैं। उन्होंने कहा कि गुजरात में प्रधानमंत्री मोदी के मित्र अडानी के पोर्ट पर तीन हज़ार किलोग्राम हेरोइन पकड़ा गया है, जिसकी सप्लाई हिमाचल तक पहुँच गई है। हिमाचल पुलिस ने भी 300 किलो ड्रग्स पकड़ा है। प्रदेश में बेरोजगारी बढ़ रही है, ऐसे में बेरोजगार लोगों को नशे का शिकार बनाया जा रहा है। लांबा ने कहा कि प्रदेश में 30 अक्टूबर को होने वाले चुनाव में प्रदेश की जनता को इसका जवाब देना है। मोदी सरकार के दौरान पुलवामा हमले में आरडीएक्स कहाँ से आया, सरकार इसका जवाब अभी तक नहीं दे पाई। प्रदेश में डबल इंजन की सरकार ने रोज़गार देने के बजाय नशे को बढ़ावा दिया है। शिमला पुलिस ने जनवरी से सितंबर तक नशे के खिलाफ एक सौ सतासी मामले दर्ज किए हैं। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ने हर साल दो करोड़ युवाओं को रोज़गार देने की बात कही थी, लेकिन इसमें सफल न होने पर देश में नशे का कारोबार बढ़ाया जा रहा है ताकि युवा रास्ते से भटक जाए और अपना हक न मांग सके। कांग्रेस पार्टी सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश के अधीन आयोग बनाकर इस सारे प्रकरण की जाँच की मांग कर रही है। वहीं पंजाब में मची सियासी खलबली पर पूछे सवाल को लांबा ने पार्टी का आंतरिक मामला बताकर टाल दिया।
के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जी इसी हिमाचल प्रदेश से आते हैं और दिल्ली बैठे हैं। इसी हिमाचल प्रदेश से भाजपा के युवा चेहरा केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर भी आते हैं। उम्मीद ये की जा रही थी कि दिल्ली से आप हिमाचल के युवाओं के लिए रोजगार भेजेंगे, लेकिन आप क्या भेज रहे हैं? आप चिट्टा भेज रहे हैं, सफेदा भेज रहे हैं, हीरोइन भेज रहे हैं, गांजा भेज रहे हैं। आप हिमाचल के युवाओं को बर्बाद कर रहे हैं। ये मैं नहीं कह रही हूं, ये शिमला पुलिस ने आंकड़े जारी किए हैं। इन आंकड़ों में ये लिखा गया है 300 किलो गांजा पकड़ा गया, ये अब तक की गांजे की सबसे बड़ी खेप थी है। ये मैं नहीं कह रही हूं, ये तो आप ही की शिमला की पुलिस कह रही है 300 किलो। और ये पहले हिमाचल के युवाओं को बर्बाद करने के लिए गुजरात से, गुजरात प्रधानमंत्री जी का गृह राज्य है गुजरात, उस गुजरात में उनके एक पूंजीपति मित्र अडानी जी, नाम लेकर कह रही हूं, हवा में बात नहीं करेंगे, अडानी जी का पोर्ट है मुद्रा पोर्ट, उस पोर्ट पे, उस पोर्ट पे जो है पहले अभी जो पकड़ा गया वो 13 सितंबर 2021 को 3000 किलोग्राम हीरोइन पकड़ी गई है। कीमत क्या है अंतर्राष्ट्रीय बाजार में? इक्कीस हजार करोड़। ये तो पकड़ा गया है। इससे पहले क्या था? इससे पहले तारीख नोट करिए, 9 जून 2021। इसी साल इस सितंबर से पहले जून में पच्चीस हजार किलोग्राम, जी हां पच्चीस हजार किलोग्राम हीरोइन, जिसकी कीमत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में एक लाख पिचहत्तर हजार करोड़ बताई जाती है। ये तो पकड़ में ही नहीं आई। ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी ने भी कि सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज के अधीन एक आयोग का गठन करके इस पूरे प्रकरण की जो है वो जांच की जाए, तय समय सीमा पे की जाए, क्योंकि जितना हम लंबे इसमें इसमें समय लगाएंगे हमारे युवाओं को ये लत उतनी तेजी से लगेगी। एक एक समय हमारे लिए कीमती पार्टी का आंतरिक मामला है। मैं फिर आपके हिमाचल के लोगों पर छोड़ रही हूं, उनके लिए इस समय जब मैं यहाँ बैठी हुई उनसे नशे की सप्लाई पर, उनके युवाओं के भविष्य, रोजगार और बर्बादी पे बात कर रही हूँ, वो उस पे सुनना चाहते हैं या ये सुनना चाहते हैं किसी राजनीतिक दल के किस प्रदेश अध्यक्ष को बनाया और हटाया गया है। आंतरिक मामला है, ये सब बिल्कुल राजनीतिक दलों में होता रहता है। SP, BSP, Congress, Bhajpa, left, कितने राजनीतिक दल हैं, लेकिन हिमाचल के लोगों को वो जानना है कि ये ड्रग्स, ये नशा यहाँ पहुंचा तो पहुंचा।
ने तो उन पर भरोसा किया, उन्हें एक जिम्मेदारी सौंपी और मुझे लगता है कि व्यक्तिगत अब उनका राजनीति का समय जो है पूरा हो चुका है, उन्हें वापस मुंबई में कॉमेडी शो में ही चले जाना चाहिए। उनके बस की राजनीति है नहीं। राजनीति अति गंभीर जो है एक विषय है और वो विषय को वो पकड़ नहीं पा रहे हैं, वो किसी पार्टी को भी नहीं पकड़ पा रहे हैं। बड़ी जिम्मेदारी दी, विश्वास किया, उनसे उम्मीद की लोगों ने, लेकिन मुझे लगता है कि उनके बस का नहीं है। अब उनको मुंबई कपिल शर्मा मिस कर रहे हैं, वहीं चले जाएं बेहतर।